दोस्तों आज हम बात करेंगे किसी भी एक्जाम को क्रैक करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्रैटेरिया वो है नोट्स अगर आप मुझसे पूछते हैं विदाउट नोट्स क्या मैं कोई एक्जाम क्रैक कर सकता हूँ दोस्तों कोई भी बड़ा एक्जाम विदाउट नोट्स क्रैक नहीं हो सकता तो आज हम बात करेंगे नोट्स बनाना क्यों जरूरी है XCHM Digital में आपका स्वागत है दोस्तों किसी भी एक्जाम को क्रैक करने के लिए सबसे बड़ी स्टेटेजी यही होती है कि एक end day पर आपको पूरा का पूरा syllabus याद होना चाहिए यानि कि यह नोट्स बनाने से ही अच्छिव होगा अब next important सवाल यह आता है कि नोट्स बनाए कैसे नोट्स में लिखना क्या है अगर आपके 10 पेजेज के चैप्टर हैं तो कोशिश कीजिए कि maximum से maximum 3 पेजेज में condemned कर पाएं यह इस तरीके से लिखे होने चाहिए कि उन 3 पेजेज को पढ़कर आपको पूरा चैप्टर याद आ जाना चाहिए जबसे ज़्यादा important बात यह है कि आपके नोट्स एकदम exam oriented होने चाहिए इसके लिए आप दो काम कर सकते हैं पहला तो यह कि आपके पास hard copy available होना चाहिए जब भी आप कोई chapter start करें तो अपनी syllabus पे पहले article उठाएं और cover कीजिए दूसरी चीज यह कि last year के questions उठाके उन्हें देख सकते हैं कि किस-किस तरीके के questions पूछे गये हैं इस तर से आप उसको analyze कर सकते हैं कि कौन से chapter ज़्यादा important है दोस्तों यह scientifically proved है कि अगर आप अपने notes खुद बनाते हैं तो आपके retention power को improve करता है और finally हम यह कहेंगे कि आप अपने notes खुद ही बनाएं किसी की copy ना करें दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा इसे share करें और XEHM Digital को subscribe करें हम फिर जल्द लेकर आएंगे और एक interesting वीडियो